Welcome to PanaceaTutor। कहते हैं बिना मांगे सलाह भी नहीं देनी चाहिए। कई लोगों के रिक्वेस्ट पर हमने ये एनालिसिस बनाने का प्लान बनाया जिसमें हम aam aadmi party की जो रिवोल्यूशनरी जीत है उस पर बात करेंगे, एक स्ट्रांग ऑपोजिशन की क्या जरूरत होती है इस पे बात करेंगे, और arvind kejriwal से लोगों की क्या उम्मीदें हैं, क्या आशाएं हैं। फिर हम बात करेंगे aam aadmi party को जो भविष्य में इलेक्शन होने वाले हैं हिमाचल और गुजरात में, उसमें ऐसा क्या करना चाहिए कि वो जीते, और फिर 2024 में aam aadmi party की क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए।
Now, the Delhi Chief Minister arvind kejriwal is on a two-day visit to Gujarat after a landslide victory in the Punjab polls. The Aam Aadmi Party has already set its eyes on expanding base. The party has decided to contest all 182 seats in the upcoming Gujarat elections.
केम छो? मजामा? क्या नजारा है, अंदर दिल में कुछ कुछ होता है। अभी दो बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, गुजरात के लोग संदेश देना चाहते हैं कि वो इन दोनों बड़ी पार्टियों से तंग आ चुके हैं। दिल्ली मॉडल का मतलब ईमानदार सरकार। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, Himachal Pradesh को ईमानदार सरकार चाहिए नहीं चाहिए?
इसलिए इस पूरे एनालिसिस को जानने के लिए एंड तक बने रहें। और आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। जनरली एक देश में स्ट्रांग गवर्नमेंट की उम्मीद की जाती है और स्ट्रांग गवर्नमेंट के साथ साथ एक स्ट्रांग ऑपोजिशन की भी बहुत जरूरत होती है। हमारे पास आज narendra modi की सरकार है और बहुत ही स्ट्रांग है, लेकिन ऑपोजिशन कमजोर पड़ गया है। एक ऑपोजिशन की क्या सिग्निफिकेंस होती है, आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं। पाकिस्तान में ऑपोजिशन यूनाइट होके उसने इमरान सरकार को गिरा दिया और पाकिस्तान में आज ऑपोजिशन जो है सरकार बना के बैठ गया है। एक ऑपोजिशन जो पार्टी होती है ये सरकार को उसकी गलतियों के बारे में बताता है और अल्टरनेटिव व्यू पॉइंट भी सरकार के सामने रखता है और जनता के सामने भी रखता है कि इसका अल्टरनेटिव क्या हो सकता है। इसीलिए एक स्ट्रांग ऑपोजिशन जो है बहुत जरूरी है सरकार को उसकी जिम्मेवारियों को याद दिलाते रहने के लिए भी और लोगों के सामने एक अल्टरनेटिव प्रेजेंट करने के लिए भी। मगर आज देश में जो है हमारे ऑपोजिशन बहुत ही कमजोर है। Congress जो कि एक Opposition party बन सकती थी, लेकिन उसका पतन होता जा रहा है और उसके पतन से जो वैकेंसी क्रिएट हो रही है उसको कोई भर नहीं पा रहा है और aam aadmi party जो है एक पॉसिबल अल्टरनेटिव लोगों के सामने नजर आ रही है। Aam aadmi party से लोगों की उम्मीदें और आशाएं बहुत बढ़ गई है, या तो एक स्ट्रांग ऑपोजिशन के रूप में या केंद्र में वो सरकार बनाए। मगर aam aadmi party को अभी बहुत कुछ करना होगा ताकि aam aadmi party एक रिकॉग्नाइजेबल फोर्स बनकर पूरे भारत में निकल सके। अगर aam aadmi party के पास प्रोमिसेस की बात करो तो आप देखोगे Aam Aadmi Party ने जो भी वादे किए थे उस पर खरी उतर रही है। Aam Aadmi Party ने मॉडल स्कूल बनाने की बात की और वो मॉडल स्कूल ऐसा बनाया कि पूरे इंडिया से जो ऑपोजिशन के लीडर हैं वो आ रहे हैं, विजिट कर रहे हैं, सरकारें आके विजिट कर रही हैं और देख रही हैं कि दिल्ली मॉडल स्कूल कैसा है, कैसे काम करता है। जैसे आपने देखा होगा डीएमके के नेता आए, टीआरएस के नेता आए। Aam Aadmi Party ने जो गवर्नमेंट स्कूल की छवि होती है वो बहुत ही ज्यादा इंप्रूव कर दी, इतनी इंप्रूव कर दी कि लोग अब प्राइवेट स्कूलों से निकालकर गवर्नमेंट स्कूल में अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं। Aam Aadmi Party ने अनएम्प्लॉयमेंट में भी बहुत बड़ा प्रहार किया और अपने वादों को पूरा करने में सक्षम रही। Aam Aadmi Party ने दिल्ली में जो दिल्ली का बजट है, बजट का नाम ही एम्प्लॉयमेंट बजट रखा है। Aam Aadmi Party का प्लान है कि अगले वो पांच साल में 20 लाख नौकरियां डेवलप करेगी। Aam Aadmi Party का यह भी नैरेटिव बहुत लोगों को पसंद आ रहा है कि Aam Aadmi Party जो है उन लोगों को नौकरी करने वाला नहीं, नौकरी देने वाला बनाना चाहती है। Aam Aadmi Party का जो वादा था मुफ्त बिजली देने का, मुफ्त बिजली देने के बाद भी Aam Aadmi Party ने दिल्ली में पॉजिटिव रेवेन्यू कमाया है, सरप्लस कमाया है बिजली को सेल करके। Aam Aadmi Party ने इसे भी लागू कर दिया और Punjab में तो 300 यूनिट पर मंथ के हिसाब से लोगों को माफ कर दिया और अगर लोगों का 600 यूनिट आया है दो महीने में बिल तो वो माफ है, हालांकि 600 यूनिट से ज्यादा है तो उस पर बिल पड़ेगा। इसका मतलब है जो बेयर मिनिमम होता है, जो Aam Aadmi Party ने जिस पे फोकस किया उस सभी को Aam Aadmi Party पूरा करती नजर आ रही है। अब बात करते हैं कि Aam Aadmi Party को क्या चुनावी सबक लेना चाहिए। आपने देखा होगा 2017 से ही Goa में Aam Aadmi Party लगी हुई है, लेकिन Goa में Aam Aadmi Party को सिर्फ इस बारी जो चुनाव हुए 2022 में दो ही सीटों से संतुष्टि करनी पड़ी। जो Punjab में जीत थी वैसा कुछ Goa में उनको नजर नहीं आया। Aam Aadmi Party का वोट शेयर भी Goa में ज्यादा नहीं रहा, जो कि 2017 में था, लगभग वही वोट शेयर Aam Aadmi Party का Goa में था। ऐसा क्या हुआ कि Goa में Punjab की जीत नहीं हासिल हो पाई? उसका कारण यह है कि Goa में Aam Aadmi Party को आउटसाइडर पार्टी बनाकर रख दिया। क्यों? क्योंकि नेता जो थे वो दिल्ली से जाकर कैंपेन करते थे और वहां की जो लोकल पॉलिटिकल पार्टी थी, bjp थी, इस नैरेटिव में कामयाब हो गई। Aam Aadmi Party जो है आउटसाइडर पार्टी है, इसलिए इन्हें चुनाव में जीत नहीं मिली। Uttarakhand में भी Aam Aadmi Party का जो प्रदर्शन था वो ज्यादा अच्छा नहीं रहा। Goa में हालांकि Aam Aadmi Party को तो दो सीटें मिल भी गई, लेकिन Uttarakhand में कोई खाता नहीं खुला। इवन Uttarakhand में जो उनके सीएम कैंडिडेट थे वो भी अपना चुनाव हार गए। आपने देखा होगा उनके सीएम कैंडिडेट ने अभी रिसेंटली bjp ज्वाइन कर ली। तो Aam Aadmi Party को इन हारों से सबक तो लेना पड़ेगा। ऐसा Aam Aadmi Party क्या करे कि जो आने वाले चुनाव हैं, चाहे 2024 के या गुजरात और हिमाचल में जो चुनाव आने वाले हैं लेजिस्लेटिव असेंबली के, उसमें उसका प्रदर्शन अच्छा हो। हम इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे।
देखो आप ध्यान से, 2019 का जो रिजल्ट आया था पार्लियामेंट के चुनाव का, उसमें bjp को अराउंड 37.7% वोट शेयर मिला था और इसी से bjp बम्पर जीत के साथ अगेन अपनी सरकार बनाने में कामयाब हो गई। आप एक बात को नोट करोगे कि कोई भी पार्टी सिंस 1950 के बाद से 50% से ज्यादा मार्जिन से नहीं जीती है। इसका मतलब यह हुआ कि लगभग 40% एवरेज रेट रहा है जिससे पार्टियां जीत जाती हैं, यानी कि सिर्फ 40% लोगों ने ही bjp को वोट दिया। इसका मतलब है 60% ऐसे लोग हैं जो bjp को पसंद नहीं करते। यानी कि aam aadmi party अगर इस 60% को साधने में कामयाब हो जाए तो aam aadmi party जो है बम्पर जीत से आ सकती है। ये जो 60% लोग हैं ये या तो कास्ट के हिसाब से डिवाइडेड हैं, या ये लोग रिलीजन के हिसाब से डिवाइडेड हैं, या रीजन के हिसाब से डिवाइडेड हैं, या जब कुछ लोग हैं जो अनडिसाइडेड हैं। अगर aam aadmi party इसी 60% को टारगेट करती है तो डेफिनेटली है वो अपनी सरकार बनाने में कामयाब हो जाएगी। मगर आप देखो तो aam aadmi party को इन किसी बेसिस पर वोट नहीं मिलने वाला, ना तो उसको धर्म के आधार पर वोट मिलने वाला है, ना तो उसको भाषा के आधार पर मिलेगा, ना रीजन के आधार पर मिलेगा। इसका मतलब है aam aadmi party को ये वोट कैसे मिलेंगे? क्यों? क्योंकि aam aadmi party जो है इन आधार पर नहीं बनी है। जैसे कि आप देखो मुसलमानों की पार्टी ओवैसी की है, यादवों की पार्टी समाजवादी की पार्टी है, एससी एसटी की जो पार्टी है वो बीएसपी अपने आप को कहती है। इसका मतलब है कि जो जाति के हिसाब से, धर्म के हिसाब से, रीजन के हिसाब से पार्टियां बनी हैं, उनका वोट शेयर भी इस 60% में है। इसलिए aam aadmi party को कुछ डिफरेंटली प्रेजेंट करना होगा। तो ये नजर आ रहा है aam aadmi party जो है अपने आप को गरीबों की पार्टी दिखाने में लगी हुई है और इस 60% में वो गरीब सबसे बड़ा चंक है। क्यों? क्योंकि हर कोई तो अमीर नहीं है और जो अमीरों की संख्या है वो बहुत कम है। गरीबों को क्या चाहिए वो पूरा पूरा प्रोवाइड कर रही है। गरीब को क्या चाहिए? उसको खाना चाहिए, वो है उसके पास, लेकिन उसको अपने बच्चे भी पढ़ाने, और आज प्राइवेट स्कूलों में बच्चे पढ़ाना बहुत ही मुश्किल हो गया है। इसलिए aam aadmi party ने गवर्नमेंट स्कूल को ही ऐसा बना दिया कि वो मॉडल स्कूल बन जाए। क्यों? क्योंकि aam aadmi party ने स्कूल पर इतना खर्चा किया है कि अब लोग प्राइवेट से अपने बच्चे निकालकर सरकारी स्कूलों में पढ़ा रहे हैं। aam aadmi party ने दूसरा जो गरीब को जरूरत है पानी, बिजली, उसको फ्री कर दिया, बिजली को कई यूनिट फ्री कर दिए। इससे क्या हुआ, जो लोग हैं जो बेयर मिनिमम पे रहते हैं उनकी लाइफ आसान हो गई और ऑफ कोर्स उनका ये अधिकार है और aam aadmi party इसी अधिकार पर काम कर रही है और इसी अधिकार पे काम करते हुए aam aadmi party को Punjab में भी जीत मिली और दिल्ली में भी अगेन aam aadmi party ने सरकार बनाई। अब बात करते हैं कि aam aadmi party ऐसा क्या करे कि जो उससे गलतियां Goa में हुई, Uttarakhand में हुई, UP में हुई, मणिपुर में हुई, वो ना दोहरा पाए। aam aadmi party जो है वो नेशनल लेवल की पार्टी बन जाए। बेसिकली लोगों की क्या जरूरत होती है? एम्प्लॉयमेंट, देश में क्योंकि कोविड की वजह से या बाकी फैक्टरों की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा बढ़ गई है। अब Aam Aadmi Party को इसको देखना होगा। महंगाई बहुत बड़ा मार है। आप देखो, महंगाई एक ऐसी चीज है जो आपके रुपए के परचेजिंग पावर को खा जाती है। नेक्स्ट रिक्वायरमेंट क्या होती है? हेल्थ। जनरली देखा जाता है कि अगर कोई बीमार हो जाए तो उसके घर तक बिक जाते हैं, उसके सारा जो फंड है, सेविंग है, सब बर्बाद हो जाती है। आम आदमी जो है वो करप्शन से बड़ा त्रासदी है, करप्शन से बहुत परेशान है। तेल और गैस, ये भी एक बहुत बड़े प्रॉब्लम है। हालांकि जो करंट गवर्नमेंट है इन सारे इशुओं को ऐसे नैरेटिव से काउंटर कर जाती है, यानी कि ये कोई इशू ही ना हो। इसीलिए Aam Aadmi Party को इन इशुओं को बहुत इनोवेटिव में प्रेजेंट करना होगा, अलग नैरेटिव के साथ प्रेजेंट करना होगा, अदरवाइज Aam Aadmi Party जो अपना सरकार नहीं बना पाएगी। Aam Aadmi Party को ये जो इशू थे उस पर कैसे अपने नैरेटिव सेट करने होंगे। बेसिकली किसी भी पार्टी के जीतने में फोर एम बहुत मैटर करता है। ये फोर एम क्या है? मैसेज, चाहे महंगाई का मैसेज है, चाहे अनएम्प्लॉयमेंट का मैसेज है या करप्शन का मैसेज है, Aam Aadmi Party को बड़े इनोवेटिवली वे में इसको कन्वे करना होगा। और कन्वे करने वाला जो होना चाहिए एक जबरदस्त लीडर होना चाहिए, विश्वास लायक लीडर होना चाहिए, जिसके जो लोग बहुत पसंद करते हो ऐसा लीडर होना चाहिए। और वो जब लीडर ऐसी बात करता है तो वो लोगों तक पहुंचती है, लोग सुनते हैं। फिर होना चाहिए मशीनरी, यानी कि उस बात को घर घर तक पहुंचाने के लिए, हर मोबाइल तक पहुंचाने के लिए हमारे पास डिजिटल मशीनरी होनी चाहिए और वो मशीनरी इस बात को मास तक पहुंचाए। इसलिए ये फोर एम जो है बहुत क्रिटिकल है किसी पार्टी के जीत में। आपने देखा होगा bjp जो है इस फोर एम का बहुत बढ़िया से इस्तेमाल करती है। bjp कुछ भी करे आपके मोबाइल में आपको पहुंच ही जाता है, किसी ना किसी तरह से आपके पास पहुंच जाता है। इसीलिए Aam Aadmi Party को ये जो मुद्दे होते हैं इन्हें इनोवेटिवली प्रेजेंट करना होगा। ये कैसे प्रेजेंट करना होगा हम उसके बारे में बात करते हैं। आपने देखा होगा सिसोदिया जी का एक एडवर्टाइजमेंट आता है। सिसोदिया जी कहते हैं कि हम जो हैं एम्प्लॉयमेंट लेने वाला नहीं बनाना चाहते, एम्प्लॉयमेंट देने वाला बनाना चाहते हैं। इंडिया में गवर्नमेंट नौकरी का एक कल्चर है, यानी कि अगर सरकारी नौकरी है तो उसको बढ़िया मानते हैं, चाहे वो पीएन का ही क्यों ना हो। इंडिया में ये कल्चर इतना ज्यादा है कि अगर सरकारी दूल्हा है तो बिक जाता है और अगर प्राइवेट नौकरी कई लाखों की भी करता हो तो उसको कोई पूछता नहीं। इसीलिए इस कल्चर को सिसोदिया जी चाहते हैं दूर करना और इसको इनोवेटिवली प्रेजेंट करना चाहते हैं। ये जो नैरेटिव है ये आम आदमी तक पहुंच जाना चाहिए, गुजरात और हिमाचल के लोगों तक पहुंच जाना चाहिए कि सिसोदिया जी जो चाहते हैं वो नौकरी हमें देने वाला बनाना चाहते हैं, ना कि लेने वाला बनाना चाहती है। ये हर तरह से एक न्यू वे में हर सोशल मीडिया के थ्रू आम जन तक पहुंच जाना चाहिए। ऐसा नैरेटिव सेट करना होगा aam aadmi party को। aam aadmi party को यह भी नैरेटिव सेट करना होगा कि उनके जो arvind kejriwal हैं वो मोदी को चैलेंज दे सकते हैं, क्योंकि bjp ने narendra modi को ऐसा प्रेजेंट कर दिया है कि उनको कोई चैलेंज नहीं कर सकता और वो बहुत मेहनत करते हैं। वैसा ही aam aadmi party को भी अपने लीडर के लिए ये नैरेटिव सेट करना होगा। आपने देखा होगा कि आपके मोबाइलों पे जनरली राहुल गांधी की कंपैरिजन में आ जाता है, तो अगर आप देखो कि राहुल गांधी और narendra modi को, तो आपको पता चल जाएगा कि भाई कौन दे सकता है चैलेंज। तो इसीलिए aam aadmi party को अपने लीडर को इस तरह से प्रेजेंट करना होगा कि वही जो है narendra modi को चैलेंज कर सकते हैं। बाकी अगर आप नेताओं को देखोगे तो इंडिया के बाकी जो अपोजिशन लीडर हैं वो कोई भी नजर नहीं आता जो narendra modi को चैलेंज कर सके। इसीलिए aam aadmi party को अपने नेता के लिए इस तरह से नैरेटिव सेट करना होगा कि arvind kejriwal ही हैं जो कि मोदी के सामने खड़े हो सकते हैं, मोदी का अल्टरनेटिव हो सकते हैं। आपने देखा होगा bjp जो है narendra modi जी के हर एक्टिविटी को इस तरह से प्रेजेंट करती है कि वो बहुत ही मेहनती हैं। आपने देखा होगा क्वाड का समिट हुआ और narendra modi जी के उनके एक्टिविटीज के बारे में आपके सोशल मीडिया पे आ गया कि narendra modi जी हैं, इन्होंने इतनी मीटिंगें की, बिना सोए मीटिंग की, उन्होंने अपना बायोलॉजिकल क्लॉक रीसेट कर दिया। इस तरह की जो है आपके मोबाइल फोन्स में इसके बारे में इंफॉर्मेशन आ गई होगी। इस तरह से नैरेटिव सेट करना होगा arvind kejriwal को अपने लीडर के लिए भी कि वो भी इतने मेहनती हैं कि वो narendra modi को चैलेंज कर सकते हैं, narendra modi को रिप्लेस कर सकते हैं। इंडिया में कहा जाता है कि करप्शन जो है ब्लड में चलता है, इसीलिए arvind kejriwal को करप्शन के ऊपर का जो उनका नैरेटिव है इसे और बड़े लेवल तक लेके जाना होगा। आपने देखा होगा Punjab में सरकार बनाते ही उन्होंने एक व्हाट्सएप नंबर जारी कर दिया कि अगर किसी भी तरह का कोई भी पैसा मांगता हो आप रिकॉर्ड करो, चाहे ऑडियो या वीडियो, और इस व्हाट्सएप नंबर भेज दो, हम एक्शन लेंगे। और उन्होंने ऐसा करके भी दिखाया। रिसेंटली एक Punjab के हेल्थ मिनिस्टर ने पैसे मांगे थे और arvind kejriwal ने इन पे एक्शन लेते हुए इनको सस्पेंड भी कर दिया और इनकी गिरफ्तारी भी कर ली। और इस नैरेटिव को arvind kejriwal को घर घर तक लेके जाना होगा ताकि लोगों को महसूस हो कि नहीं, अब करप्शन की खैर नहीं aam aadmi party के अंदर। इस नैरेटिव को हर जगह पहुंचाना होगा। अब देखो जो आने वाले असेंबली चुनाव हैं, चाहे गुजरात हो या हिमाचल हो, अगर गुजरात की बात करें तो 1998 के बाद आज तक bjp की ही सरकार रही, यानी कि bjp ने narendra modi को ऐसा प्रेजेंट किया कि बेस्ट हैं गुजरात के लिए narendra modi. aam aadmi party को लोगों को यह बताना होगा कि अब arvind kejriwal आ गए हैं और arvind kejriwal जो हैं वो मोदी जी को रिप्लेस कर सकते हैं। aam aadmi party को गुजरात में जो अपना दिल्ली मॉडल है, गुड गवर्नेंस मॉडल है, अपना फ्रीबीज मॉडल है, वो प्रेजेंट करना होगा। हालांकि गुजरात के जो लोकल बॉडीज के चुनाव हैं उसमें aam aadmi party एक अच्छा चैलेंज देते हुए नजर आ रही है। इसलिए aam aadmi party को भी उस 60% वोटर को यह दिखाना होगा कि भाई वो कास्ट के हिसाब से ना वोट डाले, वो रिलीजन के हिसाब से ना वोट डाले, बल्कि वो arvind kejriwal को वोट डाले, वो एज ए यूनिट वोट डाले, एज ए पुअर वोट डाले। क्यों? क्योंकि गरीबी तो है ही है, हर जगह गरीबी है। इसलिए arvind kejriwal को अपने फ्रीबीज मॉडल को प्रेजेंट करना होगा गुजरात के सामने, ताकि लोग जो हैं arvind kejriwal में एक अल्टरनेटिव, एक बेस्ट मॉडल समझ सकें, डिफरेंट मॉडल समझ सकें, जो कि narendra modi नहीं कर सकते, वो arvind kejriwal गुजरात में कर सकते हैं। और ये लहर डेफिनेटली रिपीट होगी जो Punjab में उठी है, और ये सैलाब बनके गुजरात में भी निकलेगी। और इतने मेजोरिटी के साथ गुजरात में चुनाव arvind kejriwal जीतेंगे कि जिसका किसी ने उम्मीद भी नहीं की थी। हिमाचल में arvind kejriwal को एक अल्टरनेटिव देना होगा कि हिमाचल के अंदर aam aadmi party की ही जो सरकार है और उनका जो गुड गवर्नेंस मॉडल है, उनका जो फ्रीबीज मॉडल है, गरीबों को सपोर्ट मॉडल है, वो बेस्ट है। कहता है गरीबों को सपोर्ट करते हुए भी वो कमा सकते हैं, अपना लोन कम कर सकते हैं और बेस्ट गवर्नेंस प्रोवाइड कर सकते हैं। इस तरह से नैरेटिव जो है हिमाचल में देना होगा aam aadmi party को। और उस 60% यहां पर भी जो वोटर है जो कि bjp को पसंद नहीं करता, उसे टारगेट करना होगा, उसे सेंध लगाना होगा, ये इंश्योर करना होगा कि ये वोट डाले aam aadmi party को, और घर घर तक इस बात को पहुंचाना होगा। जो 4M है उस पर काम करना होगा। अब बात करते हैं 2024 में। बेसिकली लोग aam aadmi party से या तो एक स्ट्रांग सेंटर या एक स्ट्रांग ऑपोजिशन के रूप में उम्मीद कर रहे हैं। जनरली ऑपोजिशन की जरूरत होती है क्योंकि वो अल्टरनेटिव व्यू पॉइंट प्रोवाइड करता है, मगर Congress क्योंकि उसका पतन होता जा रहा है और उसके पतन होने के साथ जो उसकी वैकेंसी क्रिएट हुई है वो बाकी रीजनल पार्टीज नहीं ले पा रही हैं। क्यों? क्यों वो रीजनल पार्टी या तो धर्म के आधार पर बनी है या जाति के आधार पर बनी है या रीजन के आधार पर बनी है। Congress ये है जो पैन इंडिया पार्टी थी, अब वो खत्म होती जा रही है। इसीलिए aam aadmi party को अपने आप को Congress का अल्टरनेटिव दिखाना होगा और Congress की जगह लेनी होगी। और aam aadmi party इस तरह से पूरे भारत में 2024 में या तो एक स्ट्रांग सरकार के रूप में निकलेगी या एक स्ट्रांग ऑपोजिशन के रूप में अपने आप को जरूर देख पाएगी, मगर उसकी नींव आज से रखनी पड़ेगी। फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें। aam aadmi party के बारे में आप क्या सोचते हैं ये भी लिखें, और क्या aam aadmi party 2024 में सरकार बना सकती है या इन दोनों स्टेटों में चुनाव जीत सकती है, इसके बारे में भी लिखें। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप aam aadmi party से जुड़े हैं तो डेफिनेटली शेयर करें। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में किसी और मैटर के साथ मिलते हैं। Till then, thank you.